भाई स्पाइनो तो खुद ही को मार रहा है क्या? ओ भाई ये क्या है, स्पाइनो ने खुद ही को मार लिया। तो guys Indian bike driving 3D का न्यू अपडेट आ चुका है और इसके साथ आए हैं बहुत सारे न्यू Myths. तो आज हम इन्हीं सारे Myths को कंफर्म या बस करने जा रहे हैं। और हमारा पहला मिथ ये है कि अपडेट के बाद पंच बटन को प्रेस करने से उस पर रेड लाइट जलती है। तो गाइस आपको याद होगा कि पिछले अपडेट तक अगर हम पंच को दबाते थे तो बाकी बटन जैसा ही ग्रे क्लिक होता था, लेकिन अब यार ये रेड क्लिक होने लग गया है, तो ये मिथ कंफर्म्ड है। हमारा अगला मिथ ये है कि अपडेट के बाद डॉग नहीं मरता है। तो न्यू अपडेट में हमारा न्यू डॉग आया, आपको पता ही होगा 600 के चीट कोड से डॉग सेम है, लेकिन इसके फीचर्स नए हैं। तो अब ये आपका पीछा तो करेगा नहीं और साथ ही में भाई एक जगह खड़े रहेगा। तो इसको लेकिन मैंने मार के देखा तो भाई ये मर चुका है और इसको हम लोग राइड भी कर सकते हैं, ये भी मैं आपको बता दूं, इसलिए शायद आपको ऐसा लगा होगा, लेकिन ये मिथ बस्टेड है। हमारा अगला मिथ ये है कि अपडेट के बाद पुलिस स्टेशन में लाइट लग गई है। तो इस पुलिस स्टेशन पे आ चुके हैं हम लोग और 9 से जब आप नाइट मोड लगाते हो तो पुलिस स्टेशन के अंदर आपको अब लाइट्स जलती हुई दिख जाएंगी। और ये बिल्कुल ही नई लाइट्स है, ऐसी लाइट कहीं और नहीं है इस गेम में। ये बिल्कुल एक ट्यूबलाइट की तरह लाइट है जो कि भाई आधी वाइट और आधी ब्लैक हो रही है गाइस। तो ये लाइट हमारी नीचे वाली फ्लोर पे लगी है और ऊपर वाले फ्लोर में भी चल के चेक कर लेते हैं क्या ये लाइट वहाँ भी लगी है। तो ऊपर वाले फ्लोर पे अभी कुछ बना नहीं है, इसलिए यहाँ पे लाइट्स नहीं लगाई गई है, तो ये मिथ कंफर्म्ड है। हमारा अगला मिथ ये है कि आरजीएस टूल में अटैक डालो, फिर स्पाइनो और 50 वाले डायनासोर को स्पॉन करो, फिर स्पाइनो को एकेएम से मारो, फिर देखो मैजिक। तो यहाँ पे मैंने स्पाइनो को स्पॉन कर दिया है, वेलोसिरैप्टर को स्पॉन कर दिया है। आरजीएस टूल में जाके हम लिखना है अटैक और इससे क्या मैजिक होता है ये तो आपको पता ही है। तो टारगेट मोड ऑन हो चुका है हमारा। अब मैं टारगेट बनाऊंगा स्पाइनो को और फिर देखते हैं क्या होता है। भाई स्पाइनो तो खुद ही को मार रहा है क्या? ओ भाई ये क्या है, स्पाइनो ने खुद ही को मार लिया, ये क्या बात हुई? मतलब ये खुद को ही काट लेगा भाई, खुद को कैसे काट रहा है उसका भी कोई लॉजिक होना चाहिए। ये तो भाई नीचे हवा में काटते हुए ही खुद ही मर गया। ये देखो जैसे मैंने इसको खुद का टारगेट बना दिया, ये तो खुद को ही काटने लग गया है। वैसे मैं ये चेक कर रहा था कि वेलोसिरैप्टर इसको काटता है कि नहीं, लेकिन यहाँ पे कुछ और ही चल रहा है। और ये मुझे लग रहा है सारे डायनासोर पे काम करता है। जैसे अगर मैं वेलोसिरैप्टर को खुद से कटवाऊं तो ये भी देखो यार हवा में काटते हुए खुद ही यहाँ पे पता नहीं क्या कर लिया इसने। अब दूसरे को बुलाते गाइस, टीरेक्स पे आजमाते हैं। टीरेक्स क्या करता है, टीरेक्स को मारते हैं। देखो टीरेक्स भी दीवार खा रहा है, दीवार खाते खाते ये भी निपट जाएगा। लास्ट हमारा बचा भाई ब्रैकियोसॉरस, जो कि इंसानों को नहीं मारता है, आपको पता है। तो देखते हैं ये कैसे रिएक्ट करता है अगर हम इसको खुद का टारगेट बना देते हैं तो। ठीक है, इस पर मारता हूँ गोली।
इसको तो भाई कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ना ये किसी और को मारेगा ना ये खुद को मारेगा, इसकी भाई अलग ज़िंदगी चल रही है, वो निकल लिया सीधे। अच्छा अगर ब्रैकियोसॉरस को मैं किसी और का टारगेट बना दूं तो क्या ये जाके मारते उनको? भाई सही में जा रहा है यार, स्पाइनोसॉरस जा रहा है ब्रैकियोसॉरस पर अटैक करने और दोनों की फाइट हो चुकी है, लेकिन वन साइडेड फाइट है। वो देखो उसके पैर पे ही काटते जा रहा है और उसने मार दिया ब्रैकियोसॉरस को। अब मैं इसको कटवाऊंगा टीरेक्स से, ऐसे ही सबका चेक करते। टीरेक्स तो भाई खुद को ही मार रहा है, यहाँ पे कुछ गलत हो गया। हाँ अब ठीक है। अच्छा थोड़ा सा खुद को खाने के बाद अब ये निकला है स्पाइनो की तरफ और स्पाइनो पे अटैक करना चालू हो चुका है। स्पाइनो बस सीधा खड़ा हुआ, ये पता नहीं क्या कर रहा है, वो कब से मार रहा है भाई, जल्दी मार। चलो मार दिया इसने भी। तो इस मोड से बहुत सारी अलग अलग चीज़ें हो रही है जो कि आप ट्राई कर सकते हो गाइस। तो ये मिथ कंफर्म्ड है। हमारा अगला मिथ ये है कि बोट को स्पॉन करो, फिर बोट को ब्लास्ट करते करते बोट में बैठो, फिर एक और बोट स्पॉन करो, फिर हमारा वेपन फ्रीज हो जाएगा। ठीक है, तो बोट का चीट कोड लगाते हैं थ्री जीरो जीरो वन। अब इसको हमें ब्लास्ट करते हुए इस पर एंटर करना है ना, तो आरपीजी निकाल लेता हूँ है ना, और फिर हम लोग एंटर करेंगे। पहले इन्फिनाइट हेल्थ लगा लेते हैं। अब फायर करते हुए ही एंटर दबाऊंगा, साथ में करना थोड़ा मुश्किल है इसमें। गाइस यार सच्ची में ये बहुत ज़्यादा टफ है, मैं दो मिनट से ये कर रहा हूँ बट अभी तक कर नहीं पाया हूँ और इस बार भी नहीं कर पाया। देख रहे हो कितना ज़्यादा मुश्किल है दोनों चीज़ साथ में करना, लेकिन करता हूँ मैं। ये हो गया है लग रहा है मुझे, ओके फाइनली मैंने कर लिया है। देखो फोड़ भी दिया है और साथ में अंदर भी बैठ चुका हूँ। अब मुझे ये देखना है कि क्या वेपन फ्रीज की बात करी गई थी, क्योंकि यहाँ पे मुझे कुछ ऐसा देखने को नहीं मिल रहा है। बाहर आते और वेपन निकालते, अच्छा ये होता है क्या वेपन फ्रीज? ये तो भाई दूसरे ग्लिच से भी हो जाता है, इसके लिए मैंने तीन मिनट लगा दिए, लेकिन ये मिथ कंफर्म्ड है। हमारा अगला मिथ ये है कि अगर हम आरजीएस टूल में टारगेट लिखेंगे तो टारगेट मोड ऑन हो जाएगा। तो आप गाइज यहाँ पे आपको कुछ सीक्रेट आरजीएस टूल के कोड्स में बताने जा रहा हूँ, तो फिर रेडी रहना। आपको तो पता है कि भाई अटैक लिखते हैं ना तो आरजीएस टूल में टारगेट मोड ऑन होता है, लेकिन यहाँ पे टारगेट अगर हम लिखते हैं तो वो भी टारगेट मोड ऑन हो जाता है। ये आपको नहीं पता होगा क्योंकि देखो अटैक का तो आपको पता ही है, अब टारगेट ऑफ का मैं बता रहा हूँ। देखो टारगेट लिखा ऑन हो गया, टारगेट ऑफ लिखा ऑफ हो गया। अटैक का आपको पता है कि अटैक लिखते हैं ऑन हो जाता है, अटैक ऑफ लिखते हैं तो वापस यही सेम चीज़ हो रही है, चीज़ यही सेम है, बस अलग अलग वर्ड्स में आप लिख सकते हो। लेकिन एक और वर्ड है वो मैं आपको बताता हूँ, वो एक और वर्ड है एम। अगर आप एम लिख दोगे तो भी यही चीज़ होगी, टारगेट मोड ऑन हो जाएगा, और एम ऑफ लिख दोगे तो वापस ऑफ हो जाएगा। तो ये कुछ सीक्रेट कोड्स हैं, ये आप यूज़ कर सकते हो और ये मिथ कंफर्म्ड है। हमारा अगला मिथ ये है कि 5000 वाली बाइक का स्पीडोमीटर वर्क नहीं करता है। तो 5000 से गाइस हमारी पल्सर आर एस टू हंड्रेड आती थी, इसका अब न्यू मॉडल आ चुका है जो कि ऐसा दिखता है, और इसका न्यू स्पीडोमीटर भी आ चुका है जो कि बहुत ही अच्छा दिखता है। तो हमें ये देखना है कि ये वर्क कर रहा है कि नहीं। तो गाइस आप डिजिटल मीटर को देखोगे वो तो वर्क कहीं से भी नहीं कर रहा, लेकिन जो भाई हमारा एनालॉग वाला स्पीडोमीटर है ये भी वर्क नहीं कर रहा है भाई, इसको तो एटलीस्ट घूमना ही चाहिए था, बट ये भी वर्क नहीं कर रहा है। और मुझे पता है अब लोग ये आर वन फाइव के लिए भी मिथ देंगे, इसलिए मैं अभी से चेक कर लेता हूँ। ये देखो यहाँ पे 155 पे इसका स्पीडोमीटर, लेकिन ये वर्क नहीं करता है। ये सिर्फ एक फ़ोटो लगी है और वो फोटो ही चिपकी हुई है और कुछ आगे पीछे नहीं होता है। इसका भी थोड़ा सा न्यू टाइप में मॉडल आया है आर वन फाइव का, तो ये भी आप चेक कर सकते हो और ये मिथ कन्फर्म्ड है। हमारा अगला मिथ ये है कि अब आरपीजी से मारने से स्टार लग जाता है, पहले नहीं होता था। ओ भाई ऐसा हो गया है क्या? ये तो मुझे चेक करना पड़ेगा क्योंकि यार ये अकेला हमारा वेपन था जिससे यार पुलिस नहीं आती थी। चेक कर लेते हैं भाई। अरे यार वन स्टार हो गया गाइस, सही में मतलब ये रियल हो चुका है। पहले आरपीजी से किसी को मारो ना तो पुलिस नहीं आती थी, अब यार आरपीजी पे मारने पे भी स्टार आ रहा है, मतलब सिर्फ स्टिकी बॉम्ब बचा जिससे अब पुलिस नहीं आएगी और मुक्के, तो ये मिथ कंफर्म्ड है। हमारा अगला मिथ ये है कि अगर हम बोट से इन्फिनाइट फॉल में जाते हैं और हम बोट से नहीं उतरते तो हम बोट को वापस घुमा के इन्फिनाइट फॉल से बाहर आ सकते हैं। चलो तो फिर बोट को बुलाते हैं 3001 की चीट कोड से, बैठते हैं बोट में और निकलते हैं यहाँ पे इन्फिनाइट फॉल की तरफ। और पानी तो ख़त्म हो जाता है ना ऊपर से, हाँ वैसे हो तो जाता है, ऊपर से हम लोग ज़्यादा गए नहीं है तो मुझे याद है नहीं। भाई काफ़ी ज़्यादा देर हो गई यार, इन्फिनाइट फॉल आ नहीं रहा, क्या हो रहा है ये? ये बहुत ज़्यादा लंबा कर दिया है क्या रास्ता, क्योंकि पीछे का भी मुझे अब आइलैंड दिखाई दे नहीं रहा है। मैं कहाँ जा रहा हूँ? या तो बोट का ऐसा तो नहीं है जो मैं बोल रहा था गाइस कि पानी के ऊपर से जा रहे हैं तो पता चले इन्फिनाइट फॉल तो आ चुका है लेकिन ऊपर पानी ख़त्म ही नहीं हो रहा है। लेकिन ऐसा नहीं हो सकता यार, जी टी ए फाइव का भी एंड पॉइंट है तो इस गेम का भी होगा ही, लेकिन बहुत ज़्यादा लंबा लग रहा है मुझे रास्ता। आ गया आ गया गाइस, फाइनली आ चुका है और मैं आ चुका हूँ इन्फिनाइट फॉल के ऊपर। और आप देख सकते हो कि भाई यहाँ पे अच्छे से बोट चल भी रही है मेरी, लेकिन ऐसा लग रहा है कि मैं नीचे आ चुका हूँ। घुमा के देखते हैं, मुझे लग नहीं रहा ये वापस जाएगा। देखते हैं घुमा के वॉइड से हम लोग क्या बाहर जा सकते हैं कि नहीं। लेफ्ट की तरफ घुमाता हूँ मैं बोट को, घूम रही है, ओके चल तो रही है बोट, चल रही है, मतलब कि ये पानी के ऊपर ही है और शायद से ये वापस भी आ जाएगी। अब इसको मैं सीधे लेके चलता हूँ, जा रही है कि नहीं, पानी तो पास आ रहा है। आ गया आ गया, ये आ गए हम लोग वॉइड से भाई वापस आ चुके हैं, वो भी बोट से, जो कि उड़ने वाली चीज़ नहीं है। तो बहुत ही अच्छा एक्सपीरियंस था, क्या बोलूँ मैं। लेकिन यार ये जो रास्ता है ये बहुत ज़्यादा ही लंबा कर दिया है, या तो बोट से मुझे बहुत टाइम लग गया है, तो ये मिथ कंफर्म्ड है। हमारा अगला मिथ ये है कि हम जितनी बार गेम रीस्टार्ट करते हैं उतनी बार पुलिस स्टेशन के एनपीसी बदलते हैं। तो अभी मैं एक बार अंदर आता हूँ और आप यहाँ पे एनपीसी को देख लो। ये एनपीसी बैठा है अपने आर्मी वाले पैंट वाला, ठीक है, हाँ ये है, इसकी जो आईडी लगी रहती है ना, हाँ ये वही वाला है। उसके बाद यहाँ पे भी वही बैठा है लेफ्ट में, तो इनकी शक्ल आप याद कर लो गाइस। अब मैं एग्जिट करता हूँ और वापस आते हैं नए गेम में। हाँ तो आ गया हूँ मैं वापस यहाँ पे अंदर। पुलिस वाले तो सेम ही है वैसे।
और यहाँ पे ओके ये बंदा चेंज हो चुका है, अब ये टाई वाला बंदा आ चुका है। अच्छा जो प्रिजनर रहता है और जो यहाँ बैठा रहता है दोनों सेम रहते हैं। और यहाँ पे भी टाई वाला बैठा है, ये पीला वाला पहले टाई वाले की जगह बैठा था और वो लेफ्ट में बैठा था, तो मतलब ये चेंज हो चुके हैं। ओके गाइस समझ गया मैं, तो ये मिथ कंफर्म्ड है। हमारा अगला मिथ ये है कि अगर हम 5051 5253 किसी भी डायनासोर को स्पॉन करके स्काईफॉल लगाए तो वो डिस्पॉन नहीं होते हैं, इधर उधर घूमते ही रहेंगे। मतलब कि गाइस यहाँ पे आप कितने भी डायनासोर स्पॉन कर सकते हो क्या, और वो कभी डिस्पॉन होंगे ही नहीं। तो यहाँ पे तो भाई पूरी दुनिया में आप डायनासोर स्पॉन करा सकते हो। वैसे लैग बहुत होगा फ़ोन, लेकिन आप सोच रहे हो इतने सारे डायनासोर, मज़ा ही आ जाएगा ये तो देख के। करके देखते हैं हम लोग भाई। यहाँ पे देखो कोई सा भी डायनासोर वेलोसिरैप्टर तक डिस्पॉन नहीं हुआ है, तो मतलब कि आप डायनासोर स्पॉन करते जाओ कोई भी डिस्पॉन नहीं होगा, और ये बहुत अच्छी चीज़ है। तो ये मिथ कंफर्म्ड है। हमारा अगला मिथ ये है कि स्टिकी मैन बन के बोट पर बैठो फिर देखो मैजिक। तो स्टिकी मैन बन जाते हैं पहले, यहाँ पे कुछ स्टिकी बॉम्ब जमीन पे फेंक देते हैं और इनके ऊपर हम लोग स्काईफॉल मारेंगे तो हम लोग स्टिकी मैन बन जाएंगे। अब चलते हैं पानी के पास और करते हैं बोट को स्पॉन। 3001 है बोट की चीट कोड, और यहाँ पे बैठ गया मैं बोट में, मेरी बोट यहाँ पे पलटने लग गई। क्या हो रहा है इसको? अरे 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 थोड़ी धीरे यार, ये तो चक्री पे चक्री मारते जा रही है और हवा में उड़ गई है। सोचो जो चीज़ पानी में चलती है वो हवा में उड़ रही है भाई, बिल्कुल Flying Boat. ये तो खतरनाक ही सीन हो जाएगा अगर इसको मैं शहर पे घुमाने ले गया तो, लेकिन ये आउट ऑफ कंट्रोल हो चुकी है और रुकी नहीं रही। तो ये मिथ कंफर्म्ड है। और गाइस ये है हमारे नए अपडेट के नए Myths भाई, लेकिन अभी भी बहुत सारे Myths बचे हैं, तो अगर आपको वो सब भी देखने हैं ना तो चैनल को सब्सक्राइब करके रख लेना, क्योंकि अगले पार्ट में मैं वो सारे Myths बताऊंगा। और मेरी वीडियो को लाइक कर देना और कमेंट कर देना आपके पास अगर कोई Myths हो नए अपडेट के, ताकि हम उनको ले लेंगे हमारे अगले Myths की वीडियो में। और मेरी पिछली वीडियो आपको देखनी हो Indian bike driving 3D की, तो आपकी स्क्रीन के ऊपर आ रही होगी, देख लो दबा के।